उत्तराखंड में NH-74 घोटाले मामले को लेकर सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है, जहां सरकार ने दो IAS अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। आपको बता दें कि IAS अधिकारी पंकज पांडे और चंद्रेश यादव का नाम NH-74 मामले में नाम आने के बाद एसआईटी जांच कर रही थी, जिसके बाद सरकार ने बड़ी कार्रवाई करते हुए दोनों ही अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया है। इसकी पुष्टि मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने की है।
हाँ, दो अधिकारियों को जो NH-74 का जो भूमि मुआवजा था उससे संबंधित था, दो अधिकारियों को जो IAS अधिकारियों को निलंबित किया गया है।
बता दें कि इस मामले में अब तक दर्जन भर से ज्यादा अधिकारियों पर कार्रवाई की जा चुकी है और IAS अधिकारियों पर यह बड़ी कार्रवाई पहली बार की गई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए देहरादून से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।